दुमका के गोपी कांदर पुलिस ने महिला नकसली, मौनिका और फजीना कुमारी को गिरफतार किया है गिरफतार महिला आम्स आक्ट के एक मामले में पहले भी सवा साल तक जेल की सजा काच चुकी है पुलिस ने महिला नकसली को उसके सस्राल रामगर के बल्या खोड़ा से धर्द बोचा है आम्स आक्ट में पहले भी महिला जेल जा चुकी है दुमका में महिला नकसली मौनिका को गिरफतार किया गया और ये बड़ी उपलब दी आज पुलिस को मिली है आम्स आक्ट मामले में पहले भी जेल जा चुकी है महिला, महिला नक्सली मौनिका आज गिरफ्तार हुई है तुमका से ये बड़ी खबर आ रही है, महिला नक्सली मौनिका गिरफ्तार आम्स आक्ट के संबंद में पहले भी जेल चा चुकी है महिला नक्सली मौनिका आज फिर एक बार उसे हिरासत में लिया गिया है अधर थाना चेतर में कान संख्या उनीस सतरा दर्ज के आगिया था दोजर सप्रा में और उसमें करीब चोदा अव्यूक थे और कुछ अगिया थे और सारे अव्यूक को जो है कि कुछ लोग सरिंडर कर गिये थे कुछ लोग उस समय एंकांटर हुए थे और उसी के आलोग में एक मोनिका उर्फ जीना कुमारी महला नेक्स ले थी जीन का हम तरास कर रहे थे बहुत दिनों से और वो फिरार चल रहे थी उनको आज जो है कि रामगार थाना चेतर बल्या कोड़ा ग्राम से ग्रिफतार किया थे लाइक अंड शेर वीडियोस सब्सक्राइब करें हमारा चैनल और प्रेस करें बल आइकोन न्यूस लावन भारत सच है तो दिखेगा